पियर्सिंग कनेक्टर को लगाने की प्रक्रिया। पियर्सिंग कनेक्टर को लगाने के दौरान आवश्यक टूल्स है पाना, फेज सेपरेटर। आइए अब हम केबल पर पियर्सिंग कनेक्टर को लगाने की सही प्रक्रिया को समझते हैं। बंडल से सही केबल को पहचानें और फेज सेपरेटर का उपयोग करके उसे अन्य केबलों से अलग करें। अलग किए हुए केबल को पियर्सिंग कनेक्टर के मेन साइड में डालें।
केबल को बिठाने के लिए आवश्यकता अनुसार शियर नट को घुमाएं। ध्यान दें, थ्री फेज कनेक्शन के लिए सभी केबल्स को टैप करें। सिंगल फेज कनेक्शन के लिए एक फेज और दूसरा न्यूट्रल को टैप करें।
टेप केबल को पियर्सिंग कनेक्टर के टैप साइड में डालें और एंड कैप में फंसा दें।
सही पाने का उपयोग करके शियर नट को टाइट करें। ध्यान दें, पाने का साइज इस तरह चुनें कि वहां ऊपरी छोटे हेक्स के साथ फिक्स हो, ना कि नट के निचले बड़े हेक्स के साथ। शियर नट के ऊपरी छोटे हेक्स को टूटने तक टाइट करें।
फेज सेपरेटर को निकाल ले। पियर्सिंग कनेक्टर सफलतापूर्वक कनेक्ट हो गया है।